Everyone, welcome back to another video. I hope all you guys are doing also fine. So guys, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PATNA LAW COLLEGE के entrance के क्वेश्चंस के बारे में। आ, मैंने आपसे आ, सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट की थी कि आप ज़रूर मुझे जो है वो क्वेश्चन भेजिए और आप सभी ने आ, बहुत सारे जो है क्वेश्चन भेजे हैं और मेरे पास भी कई सारे जो है क्वेश्चन है, तो उन्हीं सभी क्वेश्चन को जो है वो डिस्कस करेंगे, बातें करेंगे। एंड सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद इस तरह का सपोर्ट दिखाने के लिए। चलिए गाइस, इसमें जो है वो हम लोग जितने भी क्वेश्चन है उसका जो है वो क्वेश्चन और देखेंगे क्या उसका जो है वो आंसर है। कुछ क्वेश्चन के जो है वो ऑप्शन नहीं है और हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन में जो क्लैरिटी ना होने के कारण जो है वो आंसर पे थोड़ा सा जो है वो आपको डिफरेंस देखने को मिले, लेकिन जितना भी होगा एक्यूरेट यहाँ पे मैं बात करने की कोशिश करूँगा। गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आज का वीडियो हम लोग शुरू कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे गुलामगिरी पुस्तक किसने लिखी, तो ज्योतिराव फुले ने लिखी। खिलाफत आंदोलन कहाँ से शुरू हुई, तो बम्बई से। ये जो शुरू हुई थी आपकी 1919 में। मुंबई समाचार पत्र किसने लिखा, फरदून जी मर्जबान ने लिखा। CLAT 2022 और 23 के एस्पिरेंट्स के लिए काफ़ी बड़ी अनाउंसमेंट है। अनअकैडमी आपके लिए रैंक बूस्टर बैच ला रहा है। इसकी शुरुआत 2 मार्च से हो चुकी है और इस बैच का जो ड्यूरेशन है वो 3 मंथ्स का होगा। साथ ही यहाँ पे आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही NLSIU topper बैच है, ये स्पेशली क्यूरेटेड बैच है NLSIU toppers के द्वारा और ये CLAT 2022 और 23 को टारगेट करेगा, जिसकी शुरुआत 4 मार्च से हो रही है और ये इसका ड्यूरेशन 3 मंथ्स का होगा। इसके अलावा एक अमेजिंग बैच की शुरुआत हो रही है, द DU ड्रीम। ये जो बैच है 3 मंथ्स का होगा और ये फोकस करेगा आपको DU LLB entrance 2022 के लिए। ऑफ कोर्स इसमें जो है वो आपको टॉप मॉक टेस्ट मिलेंगे, वीकली सेक्शन होगा, इसके अलावा टॉप एजुकेटर तो है ही। देखिए ये सारी सुविधा लेने के लिए आपको अनअकैडमी पे सब्सक्रिप्शन लेना होगा। देखिए सब्सक्रिप्शन काफ़ी यूनिक है, ये कोई मात्र एक कोर्स के लिए नहीं है, बल्कि ये एक सब्सक्रिप्शन लेने के बाद आप जो है सभी बैचेज, एजुकेटर की क्लासेस, सब्जेक्ट्स को और सारी चीज़ों को जो है वो अनलिमिटेड एक्सेस कर पाओगे। साथ ही बात करूँ अगर प्राइसेस के बारे में तो ये काफ़ी इकोनॉमिकल है और उसके साथ ही अगर आप मेरा कोड AKR101 यूज़ करेंगे तो आपको 10% का जो है वो डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके साथ ही जो है एवरी वीक डेज पे एजुकेटेड क्यूरेटेड टेस्ट होता है CLAT के लिए, शाम 5 बजे जो है वो आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं, सो do checkout. साथ ही अनअकैडमी जो है वो आप टेलीग्राम पे भी आ चुका है, तो आप इसमें ज्वाइन ज़रूर हो। साथ ही इसके जितने भी लिंक्स है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने भाग कब लिया, तो 1931 में। आप मुझे बताइए कि कितने जो है वो टोटल गोलमेज सम्मेलन हुए हैं। हल्दी घाटी युद्ध कब हुआ, 18 जून 1576 में। लवानी का आ, कहाँ का नृत्य है, तो ये महाराष्ट्र का नृत्य है। वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है, तो 22 मार्च को। चाइना मैन किस खेल से संबंधित है, तो क्रिकेट से। चाइना मैन जो होते हैं गेंदबाज, जैसे कुलदीप यादव एक चाइना मैन गेंदबाज हैं, तो ये जो हैं आपके क्रिकेट खेल से संबंधित रखते हैं। दलहन संस्थान का मुख्यालय कहाँ है, तो कानपुर में है। जंतर मंतर किसने बनवाया, सेवई आ, सेवई जय सिंह द्वितीय ने। चंदोली नेशनल पार्क कहाँ है, तो महाराष्ट्र में। काला सागर में कौन सी नदी नहीं मिलती, तो वोल्गा नदी। भागीरथी और अलकनंदा मिलकर कौन सा प्रयाग बनाती है, बनाता है, देवप्रयाग।
मरीन नेशनल पार्क कहाँ है? तो गुजरात में। काटेश्वर बांध किस नदी नदी पर है? तो वो है भागीरथी नदी। ब्रिक्स में कौन सा देश शामिल नहीं है? तो वहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिया गया होगा, हालांकि इसमें जो जो देश है वो मैं बता देता हूँ, Brazil, Russia, India, China and South Africa. UN में सदस्य की संख्या कितनी है? तो एक सौ तिरानवे है। न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो शंघाई, चाइना में। यूएनडीपी का सतत विकास लक्ष्य क्या आ, कितना है? तो ये थोड़ा सा मुझे क्वेश्चन क्लियर नहीं हुआ है। कुछ स्टूडेंट्स ने बताया कि उसका आंसर 17 होगा, लेकिन 17 क्या होगा यहाँ पे थोड़ी सी क्लैरिटी नहीं है। आपको जानकारी है तो ज़रूर नीचे कमेंट्स में बताइएगा। शांति का नोबेल पुरस्कार किसे दिया, मतलब कि, किन्हें मिला था? तो मारिया रेसा और दिमित्री मुरातोव को जो है वो शांति का नोबेल पुरस्कार मिला। यूएन का आधिकारिक भाषा नहीं है, तो यहाँ पे बता दूं कि कुछ ऑप्शन दिया गया होगा, उसमें पूछा गया कि इनमें से कौन सा भाषा नहीं है। तो यहाँ पे बता दूं कि छः जो है ऑफिशियल लैंग्वेज है वो मैं बताता हूँ, Arabic, Chinese, English, French, Russian और स्पेनिश। तो उसमें से कुछ दिया होगा आपको ऑप्शन, उसमें से चूज करने को कहा गया होगा। गंगा एक्शन प्लान का आरंभ कब हुआ? तो अप्रैल उन्नीस सौ पचासी को। दांत का इनेमल किससे बना होता है? तो कैल्शियम फॉस्फेट। ऊष्मा का खराब संचालक कौन है? तो पारा। ओजोन में क्षरण किस गैस से होता है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन। टमाटर में कौन सा एसिड पाया जाता है? Citric acid and malic acid. प्रकाश संश्लेषण पौधा में कहाँ संपन्न होता है? तो क्लोरोप्लास्ट। और ऊर्जा का स्रोत, तो ऊर्जा का स्रोत का जो आंसर था वो आपका वसा और प्रोटीन। तो कुल मिलाकर यहाँ तक जितने क्वेश्चन मैं देख रहा हूँ तो इसमें से जो है वो आपके हिस्ट्री के भी क्वेश्चन है, ज्योग्राफी के भी क्वेश्चन है, साथ ही करंट से भी पूछे गए हैं। जैसे कि आपके यहाँ पे आपके कह सकते हो कि शांति का नोबेल पुरस्कार था, इस तरह के जो क्वेश्चन हुए थे। साथ ही ज्योग्राफी से भी हैं जैसे कि मैं बताया। और यहाँ पे हम लोग नीचे आए तो आपके कुछ केमिस्ट्री से या फिजिक्स से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। चलिए ये भी करंट का जो है वो पहला क्वेश्चन मुझे यहाँ पे दिख रहा है। साहित्य का नोबेल पुरस्कार जो है वो किसे दिया गया? तो अब्दुल रजाक गुरना, ये जो है वो तंजानिया के हैं। राज्यसभा के सभापति कौन है? तो ये हरिवंश नारायण सिंह है। यूएस ओपन का विनर कौन है? तो राफेल नडाल। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार किस स्थान को दिया गया? यहाँ पे मैं प्रथम को दिया गया, लेकिन इसमें मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन आप लोग जरूर बता देना कि सही है कि गलत है, ठीक है। बिहार विभूति के नाम से किसे जाना जाता है? तो अनुग्रह नारायण सिंह। जैसे कि हम लोग आपको लोकनायक के नाम से जयप्रकाश नारायण जी को जानते हैं, उसी तरह से बिहार के मतलब बिहार विभूति के नाम से अनुग्रह नारायण सिंह जी जाने जाते हैं। कलिंग पुरस्कार किससे संबंधित है? तो ये विज्ञान संचार के क्षेत्र से संबंधित है। उसके बाद डिजिटल स्थापना जो है वो कहाँ है? तो तंजा तंजावुर में है। अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस एक अक्टूबर। एनएसडीएल के महानिदेशक पद्मजा चंद्रुरु। फिर बिहार विधान सभा के अध्यक्ष कौन है? तो विजय कुमार सिंह।
जीमेक्स अभ्यास किस देश के साथ है? तो ये इंडिया और जापान के बीच होता है। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहाँ है? तो ये फ्रांस पेरिस में है। ग्लोबल इंडेक्स हंगर इंडेक्स में भारत का स्थान जो है वो एक से कितना था? तो वो था 101। ये ये जो है वो आपका करंट से हो गया क्वेश्चन। उबेर कप जो है वो किस खेल से संबंधित है? तो वो बैडमिंटन से है। आईसीसी टेन चैंपियन टेस्ट चैंपियनशिप जो है कि विजेता कौन है? तो न्यूजीलैंड है। आप लोग बताइए कि ये जो फाइनल है वो कहाँ हुआ था और किन दो देशों के बीच हुआ था, कमेंट्स में बताइएगा। जी ट्वेंटी का सम्मेलन किस देश में हुआ आ, में हुआ? तो ये इटली के रोम में, और 2022 में जो है वो आपका इंडोनेशिया में होगा। उज नदी आ, किस नदी के सहायक नदी नहीं है? तो इसमें जो है वो आ, आ, मुझे कुछ स्टूडेंट्स ने बताया कि इसमें जो है आंसर ब्यास नदी था। मेरे पास ऑप्शन नहीं है तो यहाँ पे मैं ऑप्शन के थ्रू आपको नहीं बता पा रहा हूँ, ठीक है, लेकिन इसका आंसर था ब्यास नदी। संयुक्त बैठक कितनी बार आयोजित किया जा चुका है? तो ये तीन बार हो चुका है। राष्ट्रीय सतर्कता आयोग का गठन कब हुआ, मतलब कब किया? फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ को। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपातकालीन अवधि कितना दिन का होता है? तो इसमें जो है वो आ, मुझे ऑप्शन के थ्रू जो है वो क्लियर नहीं है, आप लोग इसका जो है वो आंसर मुझे कमेंट्स में बताइए, ठीक है। और आ, आ, कह सकते हो कि दल बदल किसके द्वारा निरोग्य घोषित किया जाता है? तो ये जो है वो आपके लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा जो है वो आ, कह सकते हो कि निरोग्य घोषित किया आ, जो है वो जाता है, ठीक है। कौन सा राज्य द्विदर्शनात्मक नहीं है? तो इसमें जो आंसर था वो आपका उड़ीसा था, मुझे कई सारे स्टूडेंट्स ने बताया। भारत में हाईकोर्ट की संख्या कितनी है? तो पच्चीस है। कौन ऐसे राष्ट्रपति राष्ट्रपति हैं जो कभी मुख्यमंत्री नहीं थे? तो नीलम संजीवा रेड्डी जी जो है थे वो ऐसे राष्ट्रपति थे जो कभी मुख्यमंत्री नहीं थे। वन मोर थिंग गाइस कि आने वाले जो क्वेश्चन होंगे हो सकता है कि इसमें रिपीट हो, क्योंकि इसमें जैसे जैसे आप सभी ने मुझे क्वेश्चन भेजे थे उस तरह से मैं जो है नोट डाउन करते गया, उसका आंसर लिखते गया। तो कुछ क्वेश्चन अगर रिपीट भी हो जाता है तो उसमें जो है वो आप लोग टेंशन मत लेना, ठीक है। चलिए आगे जो है वो हम लोग देख रहे हैं कि जिसमें किसे बिहार विभूति के रूप में माना जाता है। ऑफकोर्स ये मैंने जो है डिस्कस कर लिया अनुग्रह नारायण सिंह जी को। किस शहर में द्वितीय राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य उत्सव दो हज़ार इक्कीस आयोजित किया गया? तो वो छत्तीसगढ़ में। कौन सा देश गोल्फ कॉरपोरेशन काउंसिल के सदस्य नहीं है? तो वो ईरान है। ऑप्शन भी यहाँ पे कुछ दोस्तों के द्वारा मुझे बताया गया था ईरान, ओमान और सऊदी अरबिया और कुवैत, ऐसे ऑप्शन थे, तो इसमें से ईरान ऑप्शन जो था वो राइट आंसर था। ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया कोशिका के किस हिस्से में संपादित होती है? तो ये आपके साइटोप्लाज्म में। प्रधानमंत्री की सुरक्षा में चूक के लिए गठित जांच समिति का प्रमुख कौन है? तो ये जो है वो आपके ये कह सकते हो कि ये जो आपका क्वेश्चन है वो करंट से है। तो ये रिटायर्ड जस्टिस इंदु मल्होत्रा जी के जो है वो यहाँ के जांच समिति के प्रमुख जो है वो इन्हें बनाया गया है, ठीक है। एक जो क्वेश्चन था चूज करेक्ट, तो बताइए, तो इसमें जो करेक्ट है इन चारों ऑप्शन आप लोग देख रहे हो, तो लेखादून अनुच्छेद एक सौ सोलह जो है वो करेक्ट है। बाकी ये सब जो आर्टिकल दिया हुआ है ये सब आर्टिकल के अंदर ये सारी जो चीज़ें हैं वो नहीं बताई गई हैं। तो ये ऑप्शन जो था वो आपका एक सौ, आर्टिकल एक सौ सोलह में लेखादून के, आ, लेखादून के बारे में जो है वो बताया गया है।
कौन संवैधानिक निकाय नहीं है? तो महिला आयोग जो है वो संवैधानिक निकाय नहीं है। रेस इस्पा लाइक्टर का अर्थ जो है वो क्या है? तो the things break for itself. एक था विस मेजर का अर्थ यानी कि सुपीरियर फोर्स और और एक्ट ऑफ गॉड। तो ये जो है वो आपके थोड़े से लीगल से क्वेश्चन जो है वो पूछे गए, ठीक है। ये संसद की संयुक्त बैठक कितनी बार हो चुकी है मैं बता, बात कर चुके बात कर चुके हैं हम लोग तीन बार। कौन संविधान संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? मतलब जो लैंग्वेजेस जो हैं वो तो बोडो है, उर्दू है, डोगरी है, लेकिन राजस्थानी जो भाषा है वो नहीं है। कब केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना हुई थी? तो उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। और ये द्विदर्शनात्मक जो मैंने आपसे क्वेश्चन जो था उसमें जो कर्नाटक, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, बाद में मुझे ये ऑप्शन बताया गया होगा तो मैंने यहाँ पे राइट डाउन कर लिया है। तो इसमें जो है वो आंसर आपका उड़ीसा था, ठीक है। चलिए इसके बाद जो है वो आपके आ, किस आधार पर भारत के राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग की प्रक्रिया की जाती है? तो ये जो है वो इसमें आप लोग मुझे आ, आंसर जो है वो कमेंट्स में बताइए, ठीक है। संविधान की पांचवी अनुसूची किस राज्य पर लागू नहीं होती है? तो आ, ये जो है वो आपके मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। ये भी क्वेश्चन आई थिंक सो कि मैं आ, डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। आ, कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? तो ये जो है वो प्राकृतिक पर्यावरण की सुरक्षा करना या ऐसे कुछ ऑप्शन थे, बाय ऑप्शन थे, ठीक है। तो इसमें मैं श्योर नहीं हूँ इसलिए जो है वो आपको नहीं एक्यूरेट बता पा रहा हूँ। तो ये जो क्वेश्चन था वो आप लोग ध्यान से देख लीजिए, ये आ, कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है, तो ये कुछ ऑप्शन दिए गए होंगे उसके अकॉर्डिंग आपसे पूछे गए हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोग देख लेना। कमला हैरिस फेनोमेनल वुमेन जो है वो बुक राइटर कौन है? तो चिदानंद चिदानंद राजगट्टा जी। और संविधान दिवस संविधान दिवस जो है वो छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। थोड़ा सा और कुछ क्वेश्चन रह गए हैं। जब लोक पदाधिकारी अपने कर्तव्यों का पालन न करे तो निम्नलिखित में से कौन सा रिट जारी की जाएगी? तो ये आपके परमादेश होंगे। कौन राज्य बतकुमा उत्सव बथुकमा उत्सव मनाता है? तो तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। नोबेल शांति पुरस्कार किस देश के द्वारा दिया जाता है? तो फिनलैंड के द्वारा दिया जाता है। फिर आपके ये मैं डिस्कस कर चुका हूँ, इंटरनेशनल एजेंसी जो एनर्जी एजेंसी हेडक्वार्टर है वो पेरिस पेरिस फ्रांस में है। अबोल हसन बन बनी सद्र जिनका हाल ही में निधन हुआ है, प्रथम राष्ट्रपति थे किस देश के? तो वो ईरान के थे। और किस देश में पहली आ, पहली महिला मुख्यमंत्री के रूप में नजला वाइडेन रामधनी की नियुक्ति की गई थी? तो ये टूनिसिया के टूनिसिया के जो हैं ये पहली प्रधानमंत्री के रूप में इन्हें जो है वो नियुक्ति की गई थी। अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन होता है, तो ये जो है वो मुझे क्वेश्चन नहीं समझ में आया और इसका जो है कुछ ऑप्शन नहीं मिल पाया। अगर आपको पास जानकारी है तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। केंद्रीय सतर्कता आयोग का स्थापना, ये तो मैं बात कर चुका हूँ, फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ। और इसके बाद जो है संविधान के किस भाग में जो है फंडामेंटल राइट दिया गया, तो पार्ट थ्री में दिया गया है। इस पर मैंने आपको लेक्चर भी दिया था और उसमें जो है वो बताया भी था कि ये जो है वो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए, संविधान की दसवीं अनुसूची जोड़ी गई आपके बावने बावनवें अमेंडमेंट के द्वारा उन्नीस सौ पचासी में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चन जो और बचे हुए थे आपके इंग्लिश से रिलेटेड थे वो मैं डिस्कस कर लेता हूँ।
चलिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो है ये क्वेश्चन डिस्कस करने का कोई सेंस नहीं है क्योंकि ये सारे क्वेश्चन जो है वो पूछे नहीं जाएंगे, लेकिन हाँ क्या पूछा जाएगा वो टॉपिक जो सब्जेक्ट है वो देख लीजिए। इडियम्स एंड फ्रेजेस से जो है वो तीन क्वेश्चन पूछे गए थे, सिनोनिम से जो है वो पाँच क्वेश्चन और एंटोनिम से जो है वो आपके पाँच क्वेश्चन, यानी टोटल इंग्लिश से तेरह क्वेश्चन। देखिए इस तरह का जो है वो क्वेश्चन पूछा गया था, आप लोग पॉज करके जो है वो रीड आउट कर सकते हो। आगे जो आने वाले एग्जाम में अगर कोई भी स्टूडेंट्स जो है उसको देंगे तो ये ऐसे इडियम्स एंड फ्रेजेस और एंटोनिम्स और सिनोनिम्स जो है इसकी तैयारी आप लोग कर सकते हो। साथ ही जो है वो आपको हिस्ट्री से ज़्यादा क्वेश्चन थे, पॉलिटी से, ज्योग्राफी से, करंट अफेयर से भी थे, इंग्लिश से और रीजनिंग से भी थे, दो तीन क्वेश्चन थे, और मैथ्स से भी कुछ क्वेश्चन थे, लीगल से कम क्वेश्चन थे, बायो से भी थे, फिजिक्स से भी थे, कुछ कुछ क्वेश्चन थे। तो कुल मिलाकर कई सारे दोस्तों से ये पता चला कि क्वेश्चन जो था वो मॉडरेट टू हार्ड था। हाँ कुछ क्वेश्चन था जैसे कि एकदम ही ईजी था और कुछ क्वेश्चन था वो एकदम ही हार्ड था। लास्ट में मैं स्पेशल thanks बोलना चाहूँगा एस के मूर्ति शिवन जी का, जिन्होंने मुझे आंसर रिसर्च में जो है वो काफ़ी हेल्प की है। और पहले जो है वीडियो मैं अपलोड कर चुका था, लेकिन फिर से री अपलोड करना पड़ा क्योंकि कई सारे जो है वो क्वेश्चन थोड़ा से गलत हो रहे थे, तो इसको सोचा कि फिर से मैं आप लोगों के सामने वीडियो अच्छे तरीके से बनाकर अपलोड कर दूँ। ये वीडियो जो है वो उन दोस्तों को भी हेल्प करेगा जो नेक्स्ट सेशन में आ, जो है वो आएंगे, क्योंकि इसका जो है वो क्वेश्चन जो है वो वापस ले लिया जाता है। तो जो भी स्टूडेंट इन फ्यूचर जो भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनको एक आइडिया हो जाएगा कि हाँ एग्जाम में जो है वो कैसे क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। 2020 का भी मैंने जो है वो वीडियो बनाया है जिसमें कुछ क्वेश्चन अराउंड 20 से 25 क्वेश्चन वहाँ पे भी डिस्कस किए हैं, तो वो भी देख सकते हैं। साथ ही ये इस क्वेश्चन इस वाले जो क्वेश्चन पेपर में तो मुझे लगता है कि 80 से 90 क्वेश्चन मैंने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। फिर भी आपको लगता है कि मुझसे कुछ क्वेश्चन छूट गया है या इसमें कुछ इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है तो नीचे जरूर कमेंट्स में बताइएगा। थोड़ा सा पॉजिटिविटी बना के रखिएगा, कई सारे स्टूडेंट जो है वो थोड़े से नाराज़ हो जाते हैं अगर कोई क्वेश्चन गलत भी हो जाता है तो। तो गाइज़ यही आशा करूंगा कि आप थोड़ा सा सपोर्ट बनाए रखेंगे। आ, वीडियो आपको I hope कि अच्छा लगा होगा और वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और आशा करता हूँ यहाँ तक देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys, bye bye, see you in the next one. और एक और बात कि अनअकैडमी पे जो है वो आप लोग कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ CLAT को ही, और भी जो है एसएससी, बीपीएससी, यूपीएससी की भी तैयारी कर सकते हैं। और आप मेरा कोड AKR101 use करेंगे तो आपको 10% जो है वो डिस्काउंट मिल जाएगा। तो गाइज इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।